दोस्तों नमस्कार आज की भाग दोड़ धरी जिन्दगी में सबसे महत्वपूर हर किसी का स्वास्ती आज की किस्वी सदी में हर कोई सेहत्मन्द, जमा, स्लिम, फिट देखना चाहता आदमी अपने उम्र से कम देखना चाहता है पर हो खुद को आकरसक दिखाना चाहता है ज्यान और पैसे के साथ साथ सेहत और ब्यक्ति का आकरसर ब्यक्ति की सबसे बड़ी जरूरत है आकरसक दिखना हर एक ब्यक्ति की चहत होती है यदि हम बात महिलाओं की करें तो महिलाओं की पहली वरियता होती है कि वो हमेशा स्वस्त दिखें, जमा दिखें और अपने पुबर से कम दिखें, इसके लिए महिलाएं बहु सारे जयतन करती है, वो ब्यूटी पार्लस में जाती है, बहु सारे कैमिकल्स का यूज करती है, घर पे बहु सारे घरेलू नुजक्य अपनाती है, लेकिन उसके मैलाओं में कुछ जादा ही होती है, कुछ मैलाएं तो अपनी उम्र भी छिपाती है, या कर्म बताती है, कुछ लोग ऐसे भी होते हैं, जो अपनी रियल उम्र से देखने में कुछ जादा ही बड़े लगते हैं, और इस समय यदि ये बात मैलाओं के लिए की जाये, तो उन उनके लिए शर्म की भी बात होती है कि वो अपने उम्र से कम दिखते हैं, इसके बहुत सारे कारण हो सकते हैं, कुछ लोगों के इसकिन पर जूरियां, डाज दपे, लकीरे, आत निकल आती हैं, जिसके कारण को कम उम्र में ही बुजुर गया, अपनी उम्र से ज्यादा उम्र की तवचा भी बेदा मोटी जा रही है, इसके लिए तवचा पर साइंस अएजिंग की नजर आने लगी उस केस में भी आप अपने उम्र से ज्यादे देख सकते हैं, तो समझ जाईए हम आपको बुज़ादे बाते बताने जा रहे हैं, जिसके थोड़ी सी आपको बस फिक् पड़ेगी, आपकी दिंचर्या में तो छोटे मोटे मुश्के सामिल करने पड़ेंगे, आपको अपनी रोजाना के जिंदकी से थोड़ा सा वक्त निकानना पड़ेगा, और ये थोड़ा सा वक्त, थोड़ी सी जिम्मेदारी और थोड़ी सी सेंसिविटी आपको बनाएग कि जवा, अकर्सक और आप दिखेंगे सबसे अलग, अपने उम्र से कम उम्रेट सबसे पहले, नीत है बेहत जरूर दिन भर काम करना और भाग दोड़करने से सरीर ठक जाता है सरीर को मांसिक रूप से आराम की जरूरत होती है हम कई बार सो तो जाते हैं, लेकिन हमारा दिमाग छीक से नहीं सो पाता है यानि कि हमारे दिमाग को जितने आराम की आवश्रक्ता प्रति दिन होती है वो आवश्रक्ता की पूर्ति नहीं उपाती है और किसका कारण सीधी सीधी हमारे सरीर पर परता है यदि आप हर दिन में 5-6 घंटे सुएंगी तो आपके सरीर को प्रापर आराम नहीं मिलता है। इससे आप दिन बर तनाओं में रहेंगी और तनाओं का सीधा असर मांसिक सरीर पे पड़ता है। तो इसलिए आपको यह जरूरी है कि दिन में कम से कम साथ घंटे के नीट जरूर पूरी करें। और नीट पूरी करने के लिए जो बेहत आवश्चक चीज है और हमको बतानी जा रहेंगी। जादे तर लोग चाहें उपर उस हो और मेला हो या किसी भी उमर के कोई भी लोग हो वो जब तक सोते नहीं तक वो मोबाइल का यूज करते रहते हैं। और उसी दोरान वो सो जाते हैं। जिससे की उनका दिमाग पटता रहता है। तो नीद के पहले जरूरी है कि आप अपने मोबाइल को किनारे के रह दें। उसके बाद मन को इस्ठिर करने का प्रयास करें। शरीर को अध्याफन की तरफ ले जाने के प्रयास करें। जब आपका मन इस्ठिर हो जाएगा उसके बाद यदि आप सोते हैं। और यदि आपको उस समय साथ घंके से कम की नीद ले रहे हैं तो वो आपके लिए अवश्चक हो सकती है। इसलिए नीद आना, अच्छी नीद आना और अच्छी तरह से नीद आना ये भोटी जरूरी है। दूसरी चीज जो जरूरी है, जो हम आपको बताएंगे, वो है बिंचर है, तो सबसे पहले आपको नियादतों में बदलाव करना होगा, समय पर सोना है, समय पर जड़ना है, समय पर खाना है, समय पर पीना है, और एक्सरसाइज, यालिकि साररिक ब्यायाम, योग या मेडिट ये आपको नियमित रूप से करना है, पार्क में टहलने जाएंगे, तो अचाप एक हीचाओ नजर आएगा, परकृति के साथ चितना हो सकी, उतना समय बिदाएंगे, निश्चित रूप से आप लंबे समय तक जमान दिखेंगे, एक बात आपने गौर किया होगा, कि जो भ से बना है, ये परकृति के नेचुनल चीज से बना है, तो यदि हम कोई टीवी पर आड को देखके, कोई परकृति की चीज को खरीज सकते हों, और यदि हम खुद ही परकृति के संपर्ख में रहेंगे, तो दोनों में आपको समय मिलाएगा, तो इसलिए ये जरूर है, पर की प्रकृति के साथ, पेड़ पौदों के साथ समय बिताइए, इससे आपके सेहत पे काफी प्रभाव पड़ेगा, दूसरा, आलस ना करे, सरीर को सुचार उसे चलाने के लिए आलस बिलकुल ना करे, सारा दिन बैठे ना रहें, इससे सरीर की मानस्पेजियां शिठिल नह होता है, रात में काफी ना, काफी पीने से भी आप लंबी उम्र तक जवाँ दिखेगी, इससे मौझूद तब तो तजा पर पॉजिटिव असर करते हैं, अला कि रात में सोने से पहले काफी पीने से बचना चाहिए, रात में सोने से पहले यदि आप काफी पीते हैं, तो नीद पर इसका प्रतिकूल असर पड़ता है, इसलिए आपको ये बात ध्यान में रखनू चाहिए कि सोने से पहले चाय या कॉफी का सेवन ना करें, सोने से कुछ गुंटे पहले तक आप इन चीडियों का सेवन रोगाइए एक्सरसाइज ये मित, फिट रहने के लिए हर दिन एक्सरसाइज करना बहुत जरूर है, एक्सरसाइज के लिए आप सारी व्यायायायायायायायायययययययययययययययययययययययययययययययययययययययययययययययययययययययययययययययययययययययययययययययययययययययययययययययययययययययय में स्रितिल नहीं होता है करे योग रहे निरोग ज़री कि आप योग कर रहे हैं तो आप विमारियों से दूर रहेंगे आपका सरी स्वस्त रहेगा सरीर में उर्जा बनी रहेगी, सरीर में उर्जा का प्रवा बना रहेगा, सरीर में खून संचरण का प्रवा बिलकुल अच्छे तरीके से बना रहेगा, और सरीर पूरे दिन तरोत ताजा बना रहेगा healthy eating habit, healthy खाईए, जब भी खाईए, healthy खाईए, कम खाईए, तेकिन जो खाईए वो healthy खाईए, फास्ट फूट के सेवन से बचना चाहिए, जो डानिक जीवन में हम लोगों ने आदत बना रखिए, फास्ट फूट खाने की, उनका सेवन कम से कम या ना के बराबर करिए, बिल्कुल ट्याग दिजिए, एवल healthy घर में बना हुआ, अहार का ही सेवन इतिल हो, इससे पाचन क् बासिक खाना खाने से बचे वरना सवीर में फैट की माक्रा बढ़ सकते, संतुली तहा लेना है, फॉलों का जूस पीना है, हरी सब्जिया खाना है, इसकी इन से संबने कोई भी बिमारी नहीं होगी, खटे चीजों का सेवन कम से कम करना है, तो ये सारे वो उपाई है, जिन पालर कर पा रही हैं, तो पांच से तस वर्स तक भी आप अपने उम्ल को घटा सकती है, दुनिया के सामने, ये छोटे चोटे उपाय को करना है, और भी ये दियार को कोई सवाल है आपके मन में, जो आप उचना चाहती है, कोई आपकी समस्या है, तो आप उपसे कमई मांस म जरू जुरिए, हम आपके हर एक सवाल का जवाब देंगे, आपसे झाल झाल